हेलो स्टूडेंट्स, हम आज पढ़ेंगे अकाउंट्स। अकाउंट्स में वैसे तो ज़्यादा थ्योरी है नहीं और ना ही एग्ज़ाम में ज़्यादा आती है, लेकिन थ्योरी पढ़नी आपके लिए ज़रूरी है क्योंकि जब प्रैक्टिकल होगा, एग्जामिनर आएगा बाहर से, तो वो आपसे कुछ ना कुछ थ्योरी पूछता ही है, इसलिए आपको थ्योरी के बारे में पता होना चाहिए। तो आज हम कुछ पढ़ते हैं बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स जो पार्टनरशिप से रिलेटेड है। ठीक है, सबसे पहला टॉपिक है हमारा पार्टनरशिप। पार्टनरशिप क्या होती है? It is a relation between two or more persons who have agreed to share the profit and losses carried by all. ठीक है, जब दो या दो से अधिक लोग मिलकर बिजनेस करते हैं या बिजनेस के डिसीजंस मिलकर लेते हैं, प्रॉफिट एंड लॉसेस को साथ बांट कर चलते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? पार्टनरशिप कहते हैं। पार्टनरशिप में जितनी भी चीज़ें पढ़ी हम पढ़ते हैं वो हम as per Indian partnership act 1932 के तहत पढ़ते हैं। ठीक है, अब आपके दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि जो हमने इलेवेंथ में अकाउंट्स पढ़ी और जो ट्वेल्थ में पढ़ने जा रहे हैं उन दोनों में डिफरेंस क्या है। ठीक है, तो उन दोनों में डिफरेंस ये है कि इलेवेंथ में जो हमने पढ़ी थी वो थी वो हम सोल प्रॉपराइटर के हिसाब से करते थे। ठीक है, सोल प्रॉपराइटर आप जानते हो कि जो अकेले बिजनेस करता है, ठीक है, जिसमें सिर्फ एक पर्सन इन्वॉल्व होता है, यानी कि अकेले बिजनेस को रन करता है, वो क्या कहलाता है? सोल प्रॉपराइटर। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम पार्टनरशिप के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि जहाँ एक और एक मिलके क्या हो जाता है, ग्यारह। ठीक है, यानी कि दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर काम करते हैं तो वो क्या कहलाती है आपकी पार्टनरशिप। यही डेफिनेशन में भी लिखा है कि जिसमें टू और मोर पर्सन होते हैं जो कि प्रॉफिट एंड लॉसेस शेयर करने के लिए तैयार रहते हैं। ठीक है, जब आ, अब देखो क्या है कि जब बहुत सारे लोग काम करेंगे तो सब मिलजुल कर काम करते हैं, कोई कम काम करता है, कोई ज़्यादा कर लेता है, कोई आ, उनके बीच में लड़ाई झगड़ा भी होता ही होता है। ठीक है, तो इन सबसे बचने के लिए क्या किया जाता है, एक एग्रीमेंट बनाया जाता है जिसे हम पार्टनरशिप डीड कहते हैं। ठीक है, एग्रीमेंट क्या होता है? एग्रीमेंट आपका दो तरह का होता है, या तो ओरल हो सकता है या रिटर्न हो सकता है, लेकिन अगर आप रिटर्न फॉर्म पे बनाओगे तो वो ज़्यादा बेटर है। ठीक है, अब पार्टनरशिप डीड में क्या होता है, देखो पार्टनरशिप डीड में आप सारे टर्म्स एंड कंडीशंस को डिसाइड करते हो कि आपको क्या करना है। ठीक है, तो, आ, किसका कितना शेयर होगा, कौन कितनी सैलरी लेगा, कौन किस तरह से प्रॉफिट बांटेगा, कौन आ, क्या करेगा, किसको कितनी कमीशन मिलेगी। ठीक है, अगर एग्रीमेंट नहीं होगा तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के अंदर आने वाले रूल सारे एप्लीकेबल होंगे। ठीक है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में जितने भी रूल्स आते हैं वही सब लागू होंगे अगर एग्रीमेंट नहीं होगा। तो इसलिए ये सबसे बेटर होता है कि आप एग्रीमेंट बना लो जब भी आप पार्टनरशिप स्टार्ट करते हो।
अब आते हैं इसके फीचर्स पे। देखो फीचर्स आप क्लियर है आपके लिए पार्टनरशिप के डेफिनेशन से कि फीचर्स क्या होंगे। सबसे पहला टू और मोर पर्सनस, जिसमें दो या दो से ज़्यादा लोग हो वो क्या कहलाती है आपकी पार्टनरशिप, ठीक है। इसमें भी कंडीशन होती है कि बंदा माइनर नहीं होना चाहिए और अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए। माइनर आप समझते हो कि 18 साल से नीचे नहीं होना चाहिए, और अनसाउंड माइंड का मतलब है कि वो पागल नहीं होना चाहिए, उसकी मेंटल कंडीशंस अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। सेकंड है एग्रीमेंट। एग्रीमेंट क्या होता है? अभी मैंने बताया कि एग्रीमेंट दो तरह का होता है, या ओरल या रिटर्न। थर्ड है प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, ठीक है, कि वो किस रेशियो में प्रॉफिट और लॉसेस को बांटेंगे। फोर्थ है लॉफुल लॉफुल बिजनेस, ठीक है, यानी कि वो बिजनेस होना चाहिए जो कि कानून की नज़र में क्या हो, लीगल हो, इलीगल ना हो। मतलब ये नहीं कि आप आ, आपने बिजनेस स्टार्ट कर दिया और कल से आप ड्रग्स बेचना स्टार्ट कर दे रहे हो, ठीक है, ये इलीगल बिजनेस होगा। लेकिन जब आप अच्छे से काम करोगे, कोई रेडीमेड्स का कर रहे हो या किसी आ, किसी भी फ्रूट्स वगैरह का कर रहे हो, तो वो क्या कहलाता है आपका लॉफुल बिजनेस, यानी कि लीगल बिजनेस। नेक्स्ट है म्यूचुअल एजेंसी, ठीक है। म्यूचुअल एजेंसी क्या होती है? देखो, business can be carried on by all और any of them acting for all, ठीक है। म्यूचुअल म्यूचुअल का मतलब होता है कि आपसी सहमति, ठीक है। तो कैसे होगा बताओ? जैसे सपोज मान लो कि आ, किसी ने बोला कि आज मैं ऑफिस नहीं आ पाऊंगा, तो उसने अपने फ्रेंड को बोला कि यार तू मेरा काम भी संभाल लेना, तो वो कहता है ठीक है मैं संभाल लूँगा। तो ये क्या है कि उसने उसका साथ दिया, यानी कि दोनों की आपसी सहमति से दोनों ने एक दूसरे का काम बांट लिया, ठीक है। जैसे इसका एक एग्जांपल आप भी ले सकते हो अपने पे कि आ, कभी कोई आपका फ्रेंड एब्सेंट होता है तो आप क्या करते हो कि क्लास में उसकी प्रेजेंट लगवा देते हो उसकी आवाज़ निकाल के कि यस मैम, प्रेजेंट मैम, ठीक है। तो यानी कि आप उसको बचाने की कोशिश करते हो, उसके बदले एक्ट करते हो, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा राइट्स ऑफ पार्टनर। पार्टनर्स के क्या क्या राइट्स होते हैं? सबसे पहला है to share profit in agreed ratio, ठीक है, कि आ, जो भी रेशियो होगा उसमें वो प्रॉफिट को शेयर करेगा ही करेगा, जो भी प्रॉफिट होगा उसमें उसका शेयर बनता ही बनता है। नेक्स्ट है to take part in the conduct of business, ठीक है, जो भी काम किए जाते हैं बिजनेस में, जो भी काम होगा उसमें वो हिस्सा लेगा ही लेगा। थर्ड है राइट टू बी कंसल्टेड। अगर आप कोई डिसीजन ले रहे हो बिजनेस बढ़ाने के लिए, कहीं पे फ्रेंचाइजी खोलने के लिए, कुछ भी, या प्रॉपर किसी पार्टनर को एडमिट करने के लिए, या कहीं पे भी कुछ कर, काम करने के लिए, तो उसमें उसको भी आप सहमति लोगे ही लोगे। नेक्स्ट है right to inspect the books of accounts, ठीक है, जो भी अकाउंट्स बनते हैं उसमें भी आपका राइट होता है कि आप उन्हें कभी भी चेक कर सकते हो कि वो सही बन रहे हैं या गलत। नेक्स्ट है टू रिटायर फ्रॉम फर्म, कि आप कभी भी फर्म से रिटायरमेंट ले सकते हो, ठीक है, आपका मन नहीं करा कल को करने के लिए पार्टनरशिप, तो आप उसमें से रिटायर हो सकते हो। नेक्स्ट है to disallow admission of new partner, ठीक है, अगर आ, किस आप किसी भी बंदे को पार्टनरशिप में हाँ तो to disallow admission of new partner ठीक है? कोई भी अगर पार्टनर एडमिशन एडमिट होना चाहता है अगर तो उसको सारे पार्टनर्स की सहमति लेनी पड़ेगी, जितने भी पार्टनर्स हैं। अगर एक ने भी नहीं कह दिया तो उस पार्टनर को आप एडमिट नहीं कर सकते अपने बिज़नेस में, ठीक है? नेक्स्ट टॉपिक है हमारा rules applicable in absence of partnership deed ठीक है? अगर पार्टनरशिप डीड नहीं होगी तो क्या क्या रूल्स एप्लीकेबल होते हैं? देखो, सबसे पहला है हमारा profit and loss to be shared equally ठीक है? प्रॉफिट एंड लॉस हम किस तरह से बांटते हैं? इक्वली बांटते हैं। सेकेंड है no interest on capital is allowed कोई भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलता उन्हें, ठीक है? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपको पता है कैपिटल क्या होती है? यानी कि जो भी पैसा बिजनेसमैन बिज़नेस चलाने के लिए लगाता है तो हम उसको क्या बोलते हैं? कैपिटल ठीक है? तो उस पर उसको कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा। थर्ड है no interest on drawing will be charge कोई भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग उन पर चार्ज नहीं किया जाएगा, ठीक है? ड्राइंग क्या होती है ये भी आपको पता है, यानी कि जो भी प्रोपराइटर है, जो भी बिजनेस में आना है, वो अगर बिज़नेस से अपने पर्सनल यूज़ के लिए जो पैसा निकालता है या कोई भी गुड्स वगैरह निकालता है तो वो क्या कहलाता है आपका ड्राइंग्स ठीक है? तो उस पर भी उनसे कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा। नेक्स्ट है no partner is entitled to get salary या फिर कमीशन। कोई भी पार्टनर इसके लिए बाध्य नहीं होता कि उन्हें सैलरी दी जाए या उन्हें कमीशन मिले मिले, ठीक है? And yes, last one is fourth, fifth one is interest on loan will be allowed at the rate six percent per annum, ठीक है? ये इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा याद रखना है, इसे मार्क कर लो जैसे आगे मैंने कर रखा है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है? उन्हें इंटरेस्ट ऑन लोन हमेशा किस रेट से दिया जाएगा? सिक्स परसेंट के हिसाब से। अगर पार्टनरशिप डीड होती तो वो दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट किसी भी हिसाब से ले सकता था, लेकिन पार्टनरशिप डीड नहीं है तो उसे सिर्फ सिक्स परसेंट के हिसाब से मिलेगा, ठीक है? लोन क्या होता है ये आपको पता है, अगर किसी भी पार्टनर ने फर्म को कुछ लोन प्रोवाइड कराया है तो वो क्या कहलाएगा आपका लोन, तो उस पर उसको इंटरेस्ट किस हिसाब से मिलेगा इसमें सिक्स परसेंट के हिसाब से, ठीक है? आज के लिए इतना ही, कल हम पढ़ेंगे प्रॉफिट एंड लॉस कैसे बनाया जाता है वो आप।